अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं डॉक्टर Farzana, FarzanaHomoeoClinic में आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। आज का मौजू है सर दर्द, आधे सर का दर्द जिसे माइग्रेन कहते हैं। यह आधे सर में होता है, या तो राइट साइड पे या तो लेफ्ट साइड पे, बाज़ दफ़ा पूरे सर में भी होता है। और ये दर्द बहुत तकलीफ़ होता है, बहुत ज़्यादा मरीज़ को परेशानी होती है और टीसों के साथ ये दर्द उठता है, बहुत ही ज़्यादा आंखों से शुरू होता है बाज़ दफ़ा, और फिर आधे सर में एक साइड पे कनपट्टियों से लेके पूरे सर में भी दर्द फैल जाता है। और इन दर्द के वजूहात बहुत सारी हैं। एक तो ये है कि तेज़ रोशनी में ये सर का दर्द बढ़ जाता है बाज़ के साथ, और फिर जब ये सूरज की रोशनी इन पे पड़ती है और कहीं दूर जाते हैं धूप में तो भी इनका सर दर्द शुरू हो जाता है और बहुत तकलीफ़देह होता है। उसके बाद ये कि खुशबू, बाज़ को खुशबू से एलर्जी है, जहाँ तेज़ खुशबू उन्हें आई और उन्हें दर्द शुरू हो जाता है। और बाज़ को जो है उल्टियाँ भी शुरू हो जाती हैं, बाज़ को उल्टियाँ शुरू हो जाती हैं और बहुत ज़्यादा मतली आती है। और सर में दर्द ऐसा होता है कि मरीज़ जो है यूं सर पकड़ के और आंखें बंद करके अंधेरे में पड़े रहते हैं। और बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि कमरे में कोई दाखिल हुआ और लाइट जलाई तो उनके ये से चीखना शुरू हो जाते हैं, बंद करो लाइट, यानी कि उन्हें रोशनी बिल्कुल बर्दाश्त नहीं। इस तरह का पेन होता है उनके सर में बहुत ज़्यादा, और जो है उन्हें ख़ुद पता नहीं चलता कि ये दर्द किस वजह से है। लेकिन दर्द के वजूहात ये हैं कि या तो वो नींद पूरी नहीं लेते हैं और वक्त पे खाना नहीं खाते हैं और वक्त पे जो है ना वो सोते नहीं हैं। और दूसरी बात यह है कि टेंशन बहुत ज़्यादा होती है उन मरीज़ों को, ये ज़्यादा होता है जो बहुत फ़िक्र में रहते हैं, कोई ऐसी बात हो उनके साथ, कोई ऐसा मसला हो, कोई घर का माहौल हो, और मुस्तकिल टेंशन में रहने की वजह से ये सर दर्द शुरू हो जाता है और बहुत ज़्यादा तकलीफ़देह सर का दर्द है। और ये आँखों के पास से यहाँ से शुरू होकर यहाँ से होता हुआ ये पूरे हिस्से में दर्द होता है, या तो राइट साइड पे होगा या तो लेफ़्ट साइड पे होगा। इस दर्द के साथ जैसे पेशेंट को दर्द ये होने वाला है, इसका अटैक होने वाला है, तो पेशेंट को पहले ही पता चल जाता है, यानी कि उनको घबराहट होती है, उनके आंखों में धुंधलाहट आने लगती है, सर में चक्कर आने लगते हैं, मतली आने लगती है, तो इससे उसे पता चल जाता है कि अब मुझे माइग्रेन का दर्द होने वाला है। तो बहुत ज़्यादा कमज़ोरी भी फील करते हैं पेशेंट। तो इन तमाम बातों के वजह से मरीज़ बहुत परेशान हो जाते हैं। तो फिर इसके लिए दवाइयाँ हैं हमारे Homeopathic में, बहुत अच्छी दवाइयाँ हैं। राइट साइड के लिए अलग दवा होती है और लेफ़्ट साइड जब दर्द हो उसकी भी दवा अलग होती है। तो इसके लिए आप दवा नोट कर लीजिए और अगर आप टाइमली ये दवा इस्तेमाल करें और करते रहें तो इंशाअल्लाह आहिस्ता आहिस्ता ये सिलसिला जाता रहेगा, दर्द का ये सिलसिला जाता रहेगा। और साथ ये है कि माहौल को भी बदलें, घर में जिस वजह से टेंशन है, जो परेशानी है, जो वक्त है, तो उससे उस उस माहौल से बाहर निकलें और उस मसले को हल करें ताकि टेंशन ना हो, फ़िक्र ना हो और वक्त पे खाना खाएं। बाज़ ख़वातीन हैं जो खाना बहुत देर से खाती हैं, सुबह तो नाश्ता करती ही नहीं, काम में लगी रहती हैं और नाश्ता तो गया और खाना भी बहुत देर से खाती हैं, तो ऐसे ख़वातीन को भी ये दर्द ज़्यादा हुआ करता है। और जो है दूसरी बात यह है कि नींद पूरी नहीं लेना, रातों को देर तक जागना और फिर जो है सुबह जल्दी उठना, इस तरह से नींद पूरी नहीं होती है, इस वजह से भी ये दर्द हो सकता है। तो ये है कि आप इस इस दवा लें और इंशाअल्लाह इस दर्द से आपको आराम मिलेगा। तो मैं दवा बताती हूँ, दवा नोट कर लीजिए। राइट साइड के लिए दवा आप लिख लीजिए, बेलाडोना, ठीक है, Belladonna 30 and Sanguinaria 30, ये राइट साइड के लिए है, ठीक है। बहुत हल्का फुल्का दर्द है तो ये 30 ही में काम चल जाएगा और दो तीन खुराक आप दें थर्टी ही में, डायरेक्ट ज़ुबान पे ही आप दो दो कतरे डाल लें दोनों दवाइयों के, ठीक है। अगर दर्द में अफाका नहीं आया तो ये इसी दवा की 200 पोटेंसी में आप ले लें, तो इंशाअल्लाह ये दर्द ठीक हो जाएगा। और लेफ़्ट साइड के लिए जो है अलग दवा होती है, Belladonna 30 and Spigelia 30। तो आप ये दवा लें, इंशाअल्लाह दवा लेते रहें, पंद्रह पंद्रह मिनट से तीन दफ़ा लें तो आपका दर्द ठीक हो जाएगा। और दूसरी दवा एक और बता देती हूँ, Carboveg एंड जो है Iris Iris versicolor Iris versicolor जो है ये बहुत बेहतरीन दवा है। इससे जो माइग्रेन की वजह से आपको उल्टियाँ हो रही हों या फिर घबराहट हो रही हो या कमज़ोरी हो रही हो, तो इन तमाम सूरत हाल को ये आयरिस वर्सिकुलर जो है आपको कवर करेगा। तो हम जो है ये दवा भी साथ दे देते हैं। ये जो ऊपर वाली जितनी दवाइयाँ मैंने बताई हैं इसके साथ ये भी दवा हम दे देते हैं और Gelsymium भी हम साथ देते हैं। तो इन दवाओं का इस्तेमाल आप करें टाइमली, सुबह दोपहर शाम। अगर आप ठीक हैं उस वक्त भी सुबह व शाम आप ले लिया करें, इसलिए कि आपको पता नहीं कब ये दर्द अचानक शुरू हो जाए। ठीक है, जब शुरू हो जाए तो पंद्रह पंद्रह मिनट से दो तीन दफ़ा ये खुराक ले लें, खुराकें ले लें और वैसे आम तौर पे आप लेते रहें। ठीक है, इस तरह से आप इन इस दर्द से, इस परेशानी से आप बच जाएंगे। और इसके साथ एक बाहर की दवा भी है Dr.Reckeweg के, तो उनका आर नंबर में आर सिक्सटीन आर सिक्सटीन जो है ये भी आप सुबह व शाम ले लें इन दवाइयों के साथ। ठीक है, आप तकरीबन एक घोंट पानी में, एक घोंट पानी में, एक कप में एक घोंट पानी लें, उसमें आप जो है पंद्रह कतरे इस दवा की डाल लें और सुबह निहार मुँह और शाम को खाना खाने से एक घंटा पहले या खाना खाने से एक घंटा बाद आप ले लें। और ये मुस्तकिल लेते रहें, दो तीन महीने तक मुस्तकिल लेते रहें तो इंशाअल्लाह इस बीमारी से आप जल्दी जान छुड़ा लेंगे तो और आपको आराम आ जाएगा। ठीक है, और इसके साथ ही आप अपना ख्याल रखें, अपनी ग़िज़ा का ख्याल रखें, अपने आराम का ख्याल रखें और तमाम टेंशन से फ्री हो जाएं। इसलिए कि टेंशन तो है, इससे तो जान छुड़ाना बहुत मुश्किल है, लेकिन हम कोशिश तो कर सकते हैं कि जो है टेंशन से ज़रा अपने आप को, अपने दिमाग को ज़रा अलग रखें। ठीक है, जो काम दुनिया में होना वो तो होता ही रहेगा, परेशानियां तो लगी रहती हैं, लेकिन अगर उसे हम सर पे सवार कर लेंगे तो फिर इस बीमारी से बचना बहुत मुश्किल है। तो आप ख्याल रखें, अपने आप को बिल्कुल रिलैक्स रखें, दवा खाएं, अपना अपनी ग़िज़ा का ख्याल रखें, अपना आराम का ख्याल रखें, इंशाअल्लाह इस बीमारी से आपको जल्दी छुटकारा मिल जाएगा। ठीक है, इसके साथ ही मैं आपसे इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफिज़।